तो गाइज मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. सबसे पहले गाइज हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे Roxanne Perez से। तो भाई Roxanne Perez को लेकर क्या अपडेट है, कब वो आ सकती हैं मेन रोस्टर में? कई बार इसको लेकर अपडेट्स हमने सुनी, लेकिन अभी वो एनएक्सटी चैंपियन बन चुकी हैं, तो अब तो स्कोप ही नहीं दिखता है कि आसपास भी कहीं भी ऐसी कोई अपडेट आए कि भाई वो आ सकती हैं मेन रोस्टर पर जल्दी, उनका कॉल अप हो सकता है। अब अभी अपडेट है फाइटफुल की तरफ से, कोरी ब्रैनन ने भाई रिसेंटली क्यू एन ए के अंदर इसको कवर करा एंड देख सकते हो आप लोग, during a Q and A podcast on Fightful Select, Corey Brannon was asked about Roxanne Perez being called up to the main roster. He noted that she will be called up as soon as she drops the NXT Women's Championship. इनके अगर वर्ड्स में मैं आपको बताऊं तो कहते हैं Corey Brannon, I think to go to the main roster as soon as she does lose the women's title. That's what I think and I have heard that as well. I have heard back before Stand and Deliver that if she did win it, she would not be coming up to the main roster until she lost it at the very minimal. तो इनका कहना है कोरी ब्रैनन का कि जब स्टैंड एंड डिलीवर में उस टाइम चैंपियन नहीं थी Roxanne Perez, जब इन्होंने ये चीज़ सुनी थी कि Roxanne Perez अगर टाइटल जीतेंगी तब वो मेन रोस्टर में नहीं आएंगी, तभी इनको आइडिया लग गया था कि भाई ये चीज़ शायद लंबी होगी एंड अभी भी वो एनएक्सटी वुमेन्स चैंपियन है, यानी कि स्टैंड एंड डिलीवर में ही डब्ल्यू डब्ल्यू इस डिसीजन को बना रही थी कि अगर स्टैंड एंड डिलीवर में Roxanne Perez बन जाएगी एनएक्सटी वुमेन्स चैंपियन तो उसको मेन रोस्टर में नहीं भेजेंगे, जब वो अपनी टाइटल ड्रॉप करेगी तभी वो आएगी मेन रोस्टर में। अब काफ़ी कॉमन सी चीज़ है भाई, सिंपल चीज़ है, कोई भी समझेगा इस चीज़ को, because वो एनएक्सटी वुमेन्स चैंपियन है इसलिए वो नहीं आ सकती। लेकिन पता नहीं ये डिसीजन डब्ल्यू डब्ल्यू ने क्यों लिया, क्योंकि सबको ऐसा लगता था कि Roxanne Perez बिल्कुल एक परफेक्ट फिट है ऑलरेडी मेन रोस्टर के लिए, सब कुछ सही जा रहा था, उनको अभी तक आ भी जाना चाहिए था मेन रोस्टर पे, लेकिन अभी वो नहीं है, वो एक थोड़ी सी अनफॉर्चुनेट चीज़ है। लेकिन हाँ जो भी है भाई, अभी के हिसाब से वो आ जाएंगी जैसे ही वो अपनी टाइटल ड्रॉप करेंगी। अब कब ड्रॉप करेंगी क्वेश्चन ये है, किसके अगेंस्ट करेंगे वो भी एक क्वेश्चन है। अभी इनका मैच होने वाला है नेक्स्ट बैटल ग्राउंड में, लेकिन वो होगा जॉर्डन ग्रेस के अगेंस्ट, तो वहाँ तो वो ड्रॉप कर नहीं सकती मेरे अकॉर्डिंग। बाकी वक्त बताएगा भाई क्या होता है क्या नहीं होता है। अभी के हिसाब से ये कुछ अपडेट है Roxanne Perez को लेके कि वो जो है भाई अपनी टाइटल ड्रॉप करेंगी तभी आपको मेन रोस्टर में आते हुए देखने को मिलेंगी। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Naomi से रिलेटेड। Naomi को लेकर मैं ज़्यादा अपडेट्स कवर नहीं करता because as such कोई अपडेट भी नहीं आती, लेकिन अभी एक अपडेट है जो कि इंपॉर्टेंट है because money in the bank धीरे धीरे करीब आ रहा है, तो सुपरस्टार्स भाई अपने आप को अनाउंस करेंगे मनी इन द बैंक के लिए, डिक्लेयर करेंगे खुद को, जिस तरीके से जे उसो ने करा उस तरीके से अभी और सुपरस्टार्स करेंगे। स्पेशली Clash at the Castle खत्म होने के बाद ये चीज़ भाई और ज़्यादा पेस पकड़ेगी। लेकिन Naomi ने अभी से काफ़ी ऑब्वियस कर दिया है कि वो women's money in the bank ladder match में होने वाली है, इवन वो फेवरेट्स में से भी एक है। इन्होंने ऑब्वियस कैसे करा तो भाई स्मैकडाउन लोडाउन में Naomi ने इस चीज़ को ऑलमोस्ट कंफर्म कर दिया। आप देख सकते होगे on SmackDown Lowdown Naomi said she feels like the 2024 Money in the Bank briefcase has her name on it. यहाँ पे इनका कहना है मनी इन द बैंक के लिए कि भाई इनको ऐसा लगता है कि women's money in the bank briefcase के अंदर उनका नाम ऑलरेडी रिटर्न है। इनको लगता है कि वो जीतेंगी women's money in the bank 2024 का ब्रीफ केस। अब कैसे जीतेंगी भाई, उसके लिए पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। तो इन्होंने काफ़ी ऑब्वियस कर दिया कि वो पार्टिसिपेट करेंगी, एक तरीके से खुद को डिक्लेयर कर दिया। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई अच्छी बेबी फेस से जीतना चाहिए, तो कुछ कह रहे हैं कि नहीं भाई टिफनी स्ट्रैटन परफेक्ट फिट है, कुछ कह रहे हैं कि मैक्सिन डुपरी होनी चाहिए। सबके भाई अलग अलग थॉट्स हैं। आप किसको चाहते हो कि women's money in the bank जीते, आप बताना कॉमेंट करके। मेरे अकॉर्डिंग तो परफेक्ट फिट भाई टिफनी स्ट्रैटन ही है, मुझे ऐसा लगता है। बाकी आप भी बता सकते हो आप अपने थॉट्स कॉमेंट करके। फिलहाल Naomi ऑब्वियस करती हैं कि हाँ वो डिक्लेयर करेंगी, अनाउंस करेंगी खुद को जल्दी ही women's money in the bank 2024 के लिए। स्मैकडाउन लोड ऑन में इन्होंने ये चीज़ कंफर्म करके बताई है कि उन्हें लगता है कि 2024 के money in the bank briefcase में उनका नेम ऑलरेडी रिटर्न है एंड इनको वो ब्रीफ केस मिलेगी अगर ये पार्टिसिपेट करती हैं। तो क्या आपको लगता है कि Naomi डिजर्व करती हैं जीतना? रिटर्न के बाद कोई बहुत स्पेशल बुकिंग इनको नहीं मिली है, पहले जैसे बुकिंग थी वैसी इनकी बुकिंग अभी भी है, कोई फ़ायदा नहीं हुआ इनको साशा बैंक्स के साथ लीव करने का, लेकिन अभी के हिसाब से इन्होंने शायद खुद को डिक्लेयर कर दिया, मतलब ऐसे ना करते हुए भी कर ही दिया एक तरीके से। वही बात आ गई कि घूम फिर के ऑब्वियस काफ़ी इन्होंने बना दिया है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। And clash at the castle के अंदर क्या हमें एक और मैच ऐड होते हुए देखने को मिल सकता है? Clash at the castle का match card ऑलरेडी स्टैक्ड दिख रहा है एंड बिलीव मी रेसलमेनिया के बाद मैं पहली बार किसी पीएलई के लिए हाइप हुआ हूँ। ना ही मैं बैकलेस के लिए हाइप था, ना ही king and queen of the ring के लिए, लेकिन ये एक पीएलई है जो कि हाइप कर रहा है एक्चुअली में, because card तगड़ा दिख रहा है। सुबह वाली वीडियो के अंदर मैंने आपको match card बताया अभी तक का अपडेटेड, वो मैं आपको वापस से बता दूंगा, लेकिन अभी के हिसाब से चांसेस हैं कि एक और मैच ऐड हो सकता है। बताना है भाई यहाँ पे अपडेट निकल के सामने आई है पी डब्ल्यू एन की तरफ से, काफ़ी ट्रस्टेड ये लोग भी हो गए पी डब्ल्यू एन वाले, पी डब्ल्यू एन के कोरी की तरफ से इनका कहना है Clash at the Castle is expected to have six और सेवन मैचेस। इन्होंने बताया था कि छः या सात मैचेस हो सकते हैं Clash at the Castle के कार्ड में। अभी पांच मैचेस अनाउंस हो चुके हैं, तो एक दो और अनाउंस हो सकते हैं, मिनिमम एक और मान के चलो, एक तो मिनिमम ऐड होगा ही होगा। अभी के हिसाब से match card कैसा दिख रहा है भाई, तो match card अभी के हिसाब से भी काफ़ी स्टैक्ड दिखता है, like iron man match confirm हो चुका है, साथ में women's tag team title defend होने वाली है, उसके बाद डैमियन प्रीस्ट को फेस करेंगे ड्रू मैकेंटायर वर्ल्ड टाइटल के लिए, पाइपर नाइवन वर्सेस बेली का मैच होने वाला है, चैड गेबल वर्सेस सेमी ज़ेन होने वाला है। तो कार्ड अच्छा है। एक और मैच कौन सा हो सकता है कमेंट करके बताना। क्या LA Knight versus Logan Paul के चांसेस अभी भी हैं कि ये वाला match Clash at the Castle के लिए अनाउंस होगा? मुझे थोड़ा सा कम ही लगता है, बाकी आपको क्या लगता है कमेंट करके बताना। एंड अगर ये नहीं होगा तो इसके अलावा कौन सा मैच हो सकता है, या फिर एक हो सकता है ब्लड लाइन वाला, ये मुझे लगता है स्ट्रीट प्रॉफिट्स के साथ केविन ओवेंस के साथ काफी इन्वॉल्व हो रहा है एंड I think कि Clash at the Castle एक मेजर पीएलई है, तो वहाँ पे ब्लड लाइन का मैच होना भी चाहिए। I think वही होगा। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट करके बताना। अभी के हिसाब से इनकी अपडेट का ये कुछ कहना है कि टोटल छः सात मैचेस अनाउंस हो सकते हैं, पांच मैचेस ऑलरेडी WWE ने कंफर्म कर दिए हैं, एक वीक और बाकी है Clash at the Castle को, तो प्रोबेबली आपको एक और दो मैच और ऐड करते हुए दिख सकती है WWE। अगर सारे मैचेस कराने तो एक तो एलए नाइट लोगन पॉल का हो जाएगा और एक ब्लड लाइन का हो जाएगा, नहीं तो भाई I think in दोनों में से कोई एक और मैच WWE अनाउंस करेगी Clash at the Castle के लिए। एंड बिलीव मी ये पेपर व्यू अच्छा जाएगा, तगड़ा जाएगा, भयंकर जाएगा। अभी से बैंगर दिख रहा है, स्टैक्ड दिख रहा है। कितना हाइप्ड हो भाई कमेंट करके आप लोग बता सकते हो।
आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि Roman Reigns and Cody Rhodes को लेकर। क्या Roman versus Cody part three हमें देखने को मिलेगा? जिस तरीके से रोमन कोडी रेसलमेनिया 39 में हुआ, जिस तरीके से रोमन कोडी रेसलमेनिया 40 में हुआ, क्या इसी तरीके से इनका एक तीसरा मैच देखने को मिलेगा? क्या ट्रायोलॉजी हो सकती है? लेकिन यहाँ पे अंतर ये होगा कि क्या रोल्स रिवर्स होंगे, क्या roman reigns होंगे बेबी फेस एंड क्या इस बार Cody Rhodes हील होंगे? रोमन का बेबी फेस बनना तो काफ़ी ऑब्वियस है, लेकिन कोडी का हील बनना ये काफ़ी असंभव सा लगता है अभी। बट अभी भाई हिंट कुछ ऐसा ही है, अपडेट कुछ ऐसी है। अपडेट किसकी तरफ से? तो भाई ज़रूर न्यूज़ की तरफ से। बाकी आपके ऊपर आप कितना ट्रस्ट करना चाहते हो। तो इन्होंने भाई एक ट्वीट करा, आप लोग देख सकते हो, कहते हैं Cody versus Roman part three roles reversed what we saying. या फैन से पूछते हैं कि Cody versus Roman part three and अगर इसमें रोल्स रिवर्स हो तो कैसा रहे। ये इसी तरीके से ट्वीट वगैरह करके टीज करते हैं भाई अपनी रिपोर्ट्स को। साथ में ये भी ट्वीट करते हैं just a small tease sooner rather than later and we the ones वाली इमोजी। तो रोमन के रिटर्न को लेकर कहते हैं कि एक्सपेक्टेड टाइम से पहले रोमन वापस आ जाएंगे, इनका ऐसा कहना है। बाकी आपको क्या सही में ऐसा लगता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू रोल्स रिवर्स करेगी? लाइक ये तो मैं बिलीव कर सकता हूँ कि रोमन रेंस बेबी फेस बनेंगे, लेकिन Cody Rhodes हील बनेंगे ये काफ़ी असंभव है। एंड स्पेशली अभी अभी तो बिल्कुल नहीं हो सकता मेरे अकॉर्डिंग। एंड अगर रोमन कोडी पार्ट थ्री होता भी है तो आपके अकॉर्डिंग कब होना चाहिए? क्या ये समर स्लैम में होना चाहिए? क्या समर स्लैम परफेक्ट प्लेस होगा? कमेंट करके बताना। मेल्टजर के हिसाब से अगर देखा जाए तो शायद हो सकता है, बिकॉज अकॉर्डिंग टू मेल्टजर अगले महीने रोमन वापस आ सकते हैं, यानी जुलाई में, तो देन अगस्त में तो कंपीट कर सकते हैं ना समर स्लैम में। लेट्स सी भाई क्या होता है। अभी के हिसाब से जरूर इसका कहना है कि Roman versus Cody part three हो सकता है एंड roman reigns जल्दी वापस आ सकते हैं। साथ में ये भी इनका कहना है कि Roman Reigns versus Cody Rhodes का मैच हो सकता है, तो इसमें भाई रोल्स रिवर्स हो सकते हैं, Roman baby face, Cody Rhodes heel. फिलहाल गाइस बस इस वीडियो के लिए यही कुछ अपडेट्स थी। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिलो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़, रूमर, अपडेट्स सब कुछ टाइम टू टाइम सबसे पहले जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।